पाकिस्तान टीम के कप्तान बाबर आजम दुनिया के टॉप खिलाडियों में गिने जाते हैं उनकी क्लासिकल बल्लेबाजी की कई दिगजों ने तारीफ भी की है वहीं जब से बाबर आजम ने पाक किरकेट टीम की कमान संभाली है तब से टीम के पाफॉमेंस में काफी बदलाव आया है और टीम काफी अच्छा भी कर रही है वहीं पाकिस्तान के लिमिटेड ओवर किरकेट के एहम सदस्त शादाब खान ने अपने कप्तान बाबर आजम को लेकर बड़ा बयान दिया है उन्होंने यहां तक कह दिया है कि खिलाडी बाबर के लिए अपनी जान तक दे देंगे उन्होंने टीम की शांदार सफलता के लिए अपने कप्तान को क्रेडिट दिया पाकिस्तान में पिछले 9 T20 इंटरनेशनल में से 8 में जीत दर्ज की जिसमें ICC T20 वर्ल कब के ग्रूप स्टेज के सभी मैचों में जीत शामिल है इसके अलावा उसने बांगलादेश में दो टेस्ट मैच भी जीते जियो टीवी से बात चीत करते हुए शादाब ने कहा बाबर जो डिसीजन ले रहे हैं वे इस बात की और इशारा करते हैं कि वे एक प्रभावशाली लीडर हैं उनके लीडर्शिप की ही खासियत है कि टीम अब एक युनिट के तौर पर अच्छा प्रदर्शन कर रही है लोग एक ऐसे लीडर के लिए अपनी जान तक देने के लिए तयार हैं जो हमेशा उनका समर्थन करते हैं सिर्फ शादा भी नहीं बलकि पाकिस्तान किरकेट बोर्ट के अध्यक्ष रमीज राजा ने भी बाबर की जम कर तारीफ की उन्होंने कहा बाबर आजम को सशक्त बनाने और बेफिक्र रवया अपनाने से पाकिस्तान को पिछले दो महीनों में स्तन्युक्त अरब अमिराद और बांगलादेश में सफलता हासिल करने में मदद मिली मैं इस बाद पर जोर देना चाहता हूँ कि लीडर्शिप मैंने रखती है जब आप लीडर को सशक्त बनाते हैं और उसे आत्मबिश्वास देते हैं तो वह निर्मे टीम प्रदर्शन से लेकर खराब खेल के जिनमेदारी लेता है वह साहसी बन जाता है यह सब सुनने के बाद यह कहा जा सकता है लंबे अर्से के बाद पाक किर्केट टीम को एक ऐसा लीडर मिला है जिसके निर्तित्व शमता की हर तरफ तारीफ हो रही है और यह पाक किर्केट के लिए एक अच्छा संदेश भी है